गुड मॉर्निंग स्टूडेंट मैं अनीता श्रीवास्तव, BHAGWAT VIDYAPEETH की हिंदी की शिक्षिका हूँ। आज मैं कक्षा फोर को सर्वनाम के बारे में बताऊंगी। ये जो आप लोग देख रहे हैं, जहाँ जहाँ रेड से लिखा हुआ है नाम, जैसे हर जगह विपिन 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 लिखा है, जैसे यहाँ लिखा है, नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए। आज विपिन का जन्मदिन है। विपिन के मित्र विपिन के लिए उपहार लाए हैं। विपिन बहुत खुश है। ऊपर के वाक्य पढ़ने में अटपटे लग रहे हैं, क्योंकि हमें एक ही शब्द विपिन का बार बार आना अच्छा नहीं लग रहा है। अब इन्हीं वाक्यों को नए रूप में पढ़िए और उनमें आए रंगीन शब्दों पर ध्यान दीजिए। ये कह रहा है कि जैसे बार बार हम विपिन के बारे में बोल रहे हैं कि विपिन का जन्मदिन है, विपिन के लिए, विपिन के मित्र विपिन के लिए उपहार लाए हैं, तो ये थोड़ा अटपटा सा लग रहा है। इसी को हम नीचे में पढ़ते हैं और लाल जहाँ जहाँ लाल है वहाँ वहाँ आप लोग ध्यान देंगे। देखिए, आज विपिन का जन्मदिन है। ऊपर में लिखा गया था कि विपिन के मित्र विपिन के लिए उपहार लाए हैं, लेकर आए हैं। तो यहाँ देखिए कितना अंतर हो जा रहा है। यहाँ लिखा गया है उसके मित्र उसके लिए उपहार लेकर आए हैं, मतलब कि विपिन के जो मित्र हैं वो विपिन के लिए उपहार लेकर आए हैं। उसके बाद क्या है, वह बहुत खुश है। इन वाक्यों में संज्ञा शब्द विपिन के लिए वह और उसके शब्दों का प्रयोग हुआ है। संज्ञा शब्दों के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। ये विपिन क्या है, ये है संज्ञा शब्द। तो यही है कि संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम का अर्थ है सबका नाम, अर्थात सर्वनाम शब्दों का प्रयोग सभी नामों के लिए किया जा सकता है। कुछ शब्द हैं जैसे मैं, तुम, वह, यह, कौन, क्या, मुझे, मैंने, हमें, उसने, आप, वे आदि। अब यहाँ हम ये तो आप लोग समझ गए होंगे। अब यहाँ हम सर्वनाम के भेद के बारे में आप लोगों को बताएँ। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। अब हम जानेंगे कि ये सर्वनाम के जो छह भेद होते हैं, वह कौन कौन से हैं। देखिए मैंने यहाँ आप लोगों को, देखिए यहाँ पे दिया है सर्वनाम के भेद और यहाँ दिया है कि सर्वनाम के छह भेद होते हैं। तो पहला होता है सर्वनाम का भेद कौन सा है? पुरुषवाचक सर्वनाम। दूसरा है निश्चयवाचक सर्वनाम। तीसरा है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। चौथा है प्रश्नवाचक सर्वनाम। पांचवा है निजवाचक सर्वनाम और छठा है संबंधवाचक सर्वनाम। अब हम आप लोगों को एक एक करके सब भेदों के बारे में पढ़ाऊंगी, बताऊंगी। पहला आ गया पुरुषवाचक सर्वनाम। राहुल, आर्यन कल मैं क्रिकेट मैच देखने जाऊंगा। सौर को फोन किया था, वह भी चलेगा, क्या तुम भी चलोगे? एक दोस्त अपनी दोस्त से ये बात बोल रहा है। फिर यहाँ पर आर्यन, मित्र मैं नहीं जाऊंगा, यदि सौर्य तैयार है तो तुम उसे ले जाओ। ऊपर के वाक्यों में मैं, वह, तुम, उसे सर्वनाम शब्दों का प्रयोग हुआ है। इनमें मैं बोलने वाले वक्ता के लिए, तुम सुनने वाले श्रोता, मतलब कि बोलने वाले को हम वक्ता कहते हैं और सुनने वाले को श्रोता के लिए, और वह तथा उसे किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग किए गए हैं। मैं, तुम, वह, उसे, ये चारों जो हैं ये पुरुषवाचक सर्वनाम है। अब हम अगले पेज में देखते हैं।
उसके बाद आता है पुरुषवाचक सर्वनाम है जो सर्वनाम शब्द बोलने वाले, सुनने वाले या किसी अन्य व्यक्तियों के लिए प्रयोग में लाया जाता है, पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। उसके बाद है निश्चयवाचक सर्वनाम। वह राम का घर है, वे सुंदर हैं। ऊपर दिए वाक्यों में वह, यह, वे और उसे सर्वनाम शब्दों का प्रयोग हुआ है। ये सर्वनाम शब्द निश्चित, निश्चय व्यक्तियों, वस्तुओं या स्थानों की ओर संकेत कर रहे हैं। जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चय, निश्चित व्यक्ति, प्राणी, स्थान या वस्तु का बोध होता है, उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। इसका उदाहरण है वह, यह, इसने, उसने, यही आदि। उसके बाद आता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति, प्राणी, वस्तु अथवा स्थान की जानकारी न मिले, उसे हम अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। इसका उदाहरण है, बाहर कोई आया है, किसी ने कुछ कहा है क्या? ये तो अनिश्चय है इसलिए। उसके बाद आता है प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्द से प्रश्न पूछने का बोध होता है, वह प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे आप कौन बोल रहे हैं, यहाँ क्या है, यहाँ प्रश्नवाचक सर्वनाम लगाया जा रहा है। उसके बाद है आप क्या पूछ रहे हैं अंकल, यहाँ भी प्रश्नवाचक लगाया जा रहा है। उसके बाद है निजवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्द का प्रयोग वक्ता स्वर्ग के लिए करता, स्वयं के लिए करता है, उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं अपने कपड़े स्वयं धोता हूँ, हमें अपना काम खुद करना चाहिए। उसके बाद आता है संबंध वाचक सर्वनाम। ये है छठा और लास्ट। जो सर्वनाम शब्द वाक्य में आए किसी दूसरे संज्ञा या सर्वनाम शब्द से संबंध जोड़ता है, वह संबंधवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे इसका उदाहरण है, जो जो गाय पालेगा वही पुण्य कमाएगा, जिसकी लाठी उसकी भैंस।
जैसे है जो, वही, जिसकी, उसकी, जैसी, वैसी, ये क्या है? ये सारा संबंध वाचक सर्वनाम है। अब तो आप लोग संबंधवाचक सर्वनाम के बारे में या सर्वनाम के बारे में तो जान ही गए होंगे। फिर से मैं एक बार सर्वनाम का उदाहरण आप लोगों को बता रही हूँ। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले सब सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम शब्दों के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम और संबंधवाचक सर्वनाम। चलिए, आप तो आप लोग समझ ही गए होंगे। अगला नेक्स्ट क्लास में। बाय।